राधे राधे दोस्तों, जय श्री कुंज बिहारी, जय श्री हरिदास। फ्रेंड्स, आज मैं एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक पे आपसे बात करने आई हूँ और आपके सारे डाउट जो हैं मैं क्लियर करूँगी। आजकल बहुत ज़्यादा लोग बोलते हैं कि हमारे लड्डू गोपाल जो हैं दूध पीते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि क्या सचमुच laddu gopal doodh pite hai या लोग सिर्फ आपको मूर्ख बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, इतने सारे लोग जो हैं यूट्यूब पे वीडियो डालते हैं कि मेरे लड्डू गोपाल जो हैं दूध पीने लगे हैं। तो कुछ लोग दावा करते हैं कि मेरे लड्डू गोपाल दूध, पानी, cold drink, juice, ice cream सब कुछ खाते हैं। और ये आप वीडियो देख लीजिए कि इसमें जो है लड्डू गोपाल देखिए दूध पी रहे हैं। आपको इसमें दिख भी रहा है कि सचमुच हाँ लड्डू गोपाल जो है दूध पी रहे हैं। आपको जो वो स्पून है उसमें का दूध जो है ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये देखिए ये पानी है और ये लड्डू गोपाल के जो स्पून में पानी है ये भी जो है ख़त्म हो जा रहा है। तो इसमें तो आपको पूरा सचमुच दिख रहा है कि इन्होंने खाया है। ये आइसक्रीम है, आइसक्रीम में आप देखोगे तो क्या होता है ना कि वो वहाँ से कट लगता है, कि वो ऐसा लगता है कि वो उन्होंने आइसक्रीम खाया है। तो ये सारी चीज़ों को जो है मैं क्लियर करूँगी। कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, आइसक्रीम खा रहे हैं और आपके भी पास लड्डू गोपाल होंगे और आप परेशान होंगे कि मेरे लड्डू गोपाल तो खा नहीं रहे हैं, ना ही दूध पी रहे हैं, ना आइसक्रीम खा रहे हैं, ना कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, ना ही पानी पी रहे हैं। और वीडियो देख देख के आप परेशान होते होंगे। तो अब आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं इन सारे वीडियो की जो है सच्चाई जो है अपने इस वीडियो के माध्यम से आपको क्लियर करूंगी कि सच क्या है, क्या सचमुच लड्डू गोपाल ये सारी चीज़ें खाते पीते हैं या फिर सिर्फ जो है ये एक भ्रम है और ये मजाक है। तो फ्रेंड्स, रियल में ऐसा होता है कि जब आपके लड्डू गोपाल जो है ये जो दूध पी रहे हैं ये सचमुच वो खींचते हैं, वो दूध पी रहे हैं, पर ऐसा पर ऐसा नहीं होता है कि वो दूध जो है रियल में गायब हो जाता है, ऐसा नहीं है फ्रेंड्स। ये देखिए, ये जो वीडियो है इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ से देखिए लड्डू गोपाल दूध पी रहे हैं और नीचे जो है ये दूध जो है गिरता जा रहा है। ये आप देख रहे हैं, ये देखिए लड्डू गोपाल दूध पी रहे हैं और नीचे से जो है ये गिरता जा रहा है। और सबके साथ जो है यही होता है, जिसके भी लड्डू गोपाल दूध पीते दिखाई दे रहे हैं या पानी पीते दिखाई दे रहे हैं, पानी हो, दूध हो, लिक्विड की कोई भी चीज़ें हों जो ये खा पी रहे हैं, ये सब जो है वो नीचे गिरती जाती हैं। ये ज़रूर है कि वो अपनी तरफ जो है इसको खींचते हैं। अब आप ये आइसक्रीम खाते हुए देखिए, अगर आप लड्डू गोपाल को आइसक्रीम खिलाएंगे तो सचमुच जो है वो खाते हैं और इधर से ये कट होता हुआ आपको क्लियर क्लियर ही दिखाई देगा। तो इसमें तो ना ही उसका लिक्विड गिरता है और ना ही मतलब जितना वो कट रहता है उतना जो है इसका जो है लिक्विड नहीं गिरता हुआ दिखाई देता है।
तो अब यहाँ पे बात ये है, ये तो क्लियर हो गया कि जो भी वो दूध या जो भी वो लिक्विड जो है वो लेते हैं, वो नीचे सब सबका गिरता हुआ गिरता है, पर कोई जो है अपनी वीडियो में ये शो नहीं करता है कि गिरता है। सब लोग जो है मतलब वन स्पून ही पिलाते हैं, वो कहाँ से निकल जाता है किसी को पता नहीं चलता है, वो मतलब वीडियो में उतना क्लियर दिखाई नहीं देता है। फ्रेंड्स, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ जब फ़र्स्ट टाइम जो है मेरे लड्डू गोपाल जो है दूध पिए। ऐसा हुआ कि मैं जो है अपने लड्डू गोपाल को तुलसी दल हमेशा उनके भोग में लगता ही है। मैंने जब उनको भोग लगाया, दूध उनको पिलाया, तो मैं भी हमेशा की तरह ही उनके पास कोई भी भोग लगाने वाली चीज़ है मैं उनके मुख के पास थोड़ी देर ले जा के रखती हूँ और then मैं उसको नीचे रखती हूँ। तो हर रोज़ की तरह मैं उस दिन भी कर रही थी, पर आ, मैंने देखा अचानक से दूध पूरा गायब। तो मुझे डाउट हुआ कि क्या ये तुलसी जी का जो दल है इसने तो पूरा मतलब दूध को एब्जॉर्ब नहीं कर लिया। फिर मैं दूसरा स्पून ले गई और पिलाया, फिर वही हुआ कि मतलब उनके मुख के पास लगाते ही वो सारा गायब हो जा रहा था। ऐसा मैंने कई बार किया, चार पांच बार किया, देखा गायब हो गया। तो फिर आ, आ, मैंने वीडियो तो बहुत ज़्यादा देखा था कि हाँ laddu gopal doodh pite हैं, ये मैंने सुना था बहुत ज़्यादा। तो मुझे लगा कि वाह, मेरे laddu gopal भी जो हैं वो दूध पीने लगे हैं। तो मैं काफ़ी ज़्यादा हैप्पी हुई और मैं अपने घर के सभी मेंबर को बुलाए और दिखाया कि ये देखो laddu gopal जो है दूध पी रहे हैं, laddu gopal doodh पी रहे हैं। तो फ्रेंड्स, हम जो laddu gopal को दूध पिलाते हैं तो वो हमेशा छोटा ही स्पून रहता है, तो उससे दो चार चम्मच पाँच चम्मच कहाँ चला जाता है हमको पता भी नहीं चलता। तो मुझे भी तीन चार दिनों तक पता ही नहीं चला कि मतलब दूध वो गिर रहा है। एक्चुअली सर्दी का मौसम था जब लड्डू को, तो वो वुलन पहने हुए थे तो और भी नहीं पता चलता था और मुझे नहीं पता था कि वो नीचे से गिरता है कि क्या। कुछ दिन बाद मैंने देखा कि उनकी चड्डी जो है गीली गीली सी हो जा रही है। तो आ, मैं उनको पिला के देखी। एक्चुअली ऐसा हुआ एक दिन मेरे साथ कि मुझे उनको पिलाने के बाद तुरंत नहलाना था। तो मैं जब नहलाने जा रही थी तो उनकी चड्डी गीली गीली लग रही थी, उनका स्वेटर भी हल्का हल्का गीला गीला लग रहा था। तो आ, मैं काफ़ी शॉक्ड हुई कि ये कैसे हो रहा है। तो फिर जो है मैंने आ, बहुत ध्यान से उनको पिलाया और मैं देख रही थी कि ये दूध वाकई कहाँ जा रहा है। तो वो बिल्कुल उनके गले से होते हुए सीधा नीचे, मतलब इधर उधर कहीं वो टपक नहीं रहा है, वो उनके गले से होते होते पूरा स्टमक से जाते जाते वो नीचे उनके कपड़े जो हैं उसको एब्जॉर्ब कर ले रहे हैं। और अगर आप गर्मियों में पिलाएंगे तो वो साफ-साफ नीचे गिर, गिरा हुआ दिखाई देगा आपको। तो मैं बहुत अपसेट हुई कि यार यानी मेरे laddu gopal जो हैं दूध नहीं पी रहे हैं, ये मेरा भ्रम था। मैं बहुत ज़्यादा अपसेट हुई।
और मैंने फिर जो है बहुत ज़्यादा सर्च किया, मुझे कहीं भी ऐसा वीडियो नहीं दिख रहा था कि जिसमें किसी का गिर रहा है, तो मुझे लगा कि मेरे लड्डू गोपाल नहीं पीते हैं, बस मुझे ऐसे ही भ्रम हुआ है। तो फ्रेंड्स, हमेशा की तरह मेरे इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व जो है खुद हमारे लड्डू गोपाल ने ही किया है। मैंने इस सपने में देखा कि लड्डू गोपाल जो है दूध पी रहे हैं और वो वैसे ही पीते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, अब ये कलयुग का टाइम है तो इतना ज़्यादा वो चमत्कार नहीं करेंगे, क्योंकि इससे पहले जब मैं दूध लगाती थी उनके माउथ के पास तो थोड़ा भी दूध नहीं ख़त्म होता था, वो स्पून की तरफ आ, मतलब वो खींचते ही नहीं थे। पर जब वो पीने लगते हैं ना तो वो खींचते हैं, काफ़ी स्पीडली जो है वो उसको खींचते रहते हैं अपनी ओर। तो फ्रेंड्स, मैंने आ, सपना देखा कि मैं लड्डू गोपाल को आ, वैसे ही दूध पिला रही हूँ और वो जो है तुरंत जो है ऐसे स्माइल, मतलब मेरे दूध पिलाने के बाद जो है उनकी मूर्ति जो है, जो उनका विग्रह है, वो खूब अच्छी सी स्माइल उसमें देता है। फिर मैं राधा रानी भी हमारी आ गई। तो और मैंने ये भी देखा कि जो हमारे ससुराल में लड्डू गोपाल हैं, हमारे जो मायके में लड्डू गोपाल हैं, उन लोगों को मैं जब पिला रही थी तो वो लोग बिल्कुल भी खींच नहीं रहे थे। हमारे लड्डू जो है आ, मतलब जो ही मुंह के पास लगाओ वो खींचने लगते हैं। हमारी राधा रानी जब मैं लेकर आई तो उनको फर्स्ट डे ही जब मैंने पिलाया तो वो पी रही थी। तो आ, मैंने सोचा कि ये तो बिना पूजा किए ही तुरंत ही ये, ये तो खींचने लगी। और लड्डू गोपाल को तो कम से कम मैंने ट्वेंटी डेज़ किए थे, twenty two twenty five days, तब वो पिए। तो आ, मैंने सपने में देखा कि मैं आ, कोई पंडित जी हैं और मैं उनसे बातें कर रही हूँ कि हमारी वो बोल रहे हैं कि लड्डू गोपाल हो चाहे राधा रानी हो, आप उनकी पूजा करेंगे, ज़्यादा मन से करेंगे, तब वो लोग जो है पीने लगते हैं, दूध पीने लगते हैं, पानी पीने लगते हैं। तो मैं उनसे बोलती हूँ कि मैंने तो राधा रानी की अभी पूजा भी नहीं की है, मैंने उनकी सेवा की भी नहीं है, और हमारी राधा रानी तो खा पी रहे, मतलब दूध ग्रहण कर रही हैं। तो पंडित जी बोलते हैं कि तब तो आप बहुत ही लकी हैं, बहुत भाग्यशाली हैं जो आपकी राधा रानी जो है तुरंत ही कर रही हैं, ये बहुत अच्छी बात है। फ्रेंड्स, ऐसे मैंने मतलब कई बार सपने ऐसे देखे हैं कि मतलब वो लोग ऐसे ही पीते हैं। तो जिसके पीते हैं वो थोड़ा भी बॉदर ना हो, क्योंकि मेरे की तरह शायद वो भी परेशान होंगे कि पहले तो पीता हुआ देख के बहुत खुश होंगे, बट जिसके भी पी रहे हैं किसी ना किसी दिन उसको तो पता चल ही जाता होगा कि ये दूध पीते नहीं है, नीचे गिर रहा है। तो आप सोचते होंगे कि क्या सचमुच मेरे पी नहीं रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होइए, भगवान जो है वैसे ही पीते हैं। तो मैं अपने इस वीडियो में यही क्लियर करना चाह रही थी कि जिस तरह से मैं बहुत परेशान हुई थी, मैं बहुत परेशान हुई थी कि यार मेरे लड्डू गोपाल नहीं पी रहे हैं, बाकी सबके पी रहे हैं, तो नहीं, जैसा मेरे साथ हुआ है वैसा सबके साथ ही हुआ होगा। किसी के ऐसे नहीं होंगे जो पूरा वो गायब, चमत्कार से बिल्कुल गायब ही हो जाता होगा, ऐसा किसी के भी नहीं है। तो और जिसके ऐसे हो रहे हैं तो हाँ वो सचमुच ही दूध पी रहे हैं, और जिसके नहीं पीते हैं वो खींचते भी नहीं हैं। तो जिसके नहीं खींचते वो नहीं पी रहे हैं, और जिसके खींच रहे हैं और गिर भी रहा है तो फ्रेंड्स laddu gopal आपके ऊपर बहुत ज़्यादा मेहरबान है, आपकी सेवा से प्रसन्न है और आपकी सेवा से जो है उनके में जान आ चुकी है और वो आपका जो है सभी प्रसाद, सभी भोग को जो है वो ग्रहण कर रहे हैं। पर बहुत सारे लोग जो हैं सिर्फ आधी ही वीडियो जो है डालते हैं और सबको ये डर रहता है कि अरे कहीं ऐसा ना हो कि लोग सोचे मेरे नहीं मेरे नहीं, पर ये सबके साथ ही ऐसा होता है। तो प्लीज़ आप इसमें परेशान ना होइए। और हाँ, कोई जो है मूर्ख नहीं बनाता है, बट हाँ बनाने की थोड़ी सी ये कोशिश करता है कि ऊपर ऊपर से ही दिखाता है, उस आ, कोई जो है इस चीज़ को क्लियर नहीं करता है। तो मैं अपने वीडियो से आपको यही सारी प्रॉब्लम्स तो मैं दूर करना चाहती हूँ और आपको क्लियर करना चाहती हूँ, बिल्कुल साफ साफ हो, ये नहीं कि कोई भी चीज़ें छुपा लो ताकि दूसरे लोगों को प्रॉब्लम हो, क्योंकि जिसके गिर जिसका दूध गिरता होगा वो तो बेचारा बहुत परेशान होगा कि मेरे नहीं पी रहे हैं, और वो यूट्यूब पे वीडियो देख देख के परेशान होता होगा कि अरे यार उसके तो पी रहे हैं। तो I hope मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक जो भक्तों के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, उनके लिए बहुत आ, ये मायने रखता होगा इस बात को जानना, तो मैं आज वो क्लियर कर पाई होंगी। Thank you friends, Radhe Radhe, जय Shri Krishna. Friends please support में, मुझे सपोर्ट करिए कि मैं ऐसे ही वीडियो जो हैं आप लोग के सामने ला सकूं और आपके सारे प्रॉब्लम को मैं क्लियर कर सकूं। तो please like, share and subscribe my channel. Radhe Radhe.